अब जो एल्केन होते हैं वो बेचारे दुनिया के सबसे उदास बंदे हैं। अब पूछोगे ऐसा क्यों? जो एल्केन है दुनिया के सबसे उदास बंदे क्यों हैं? क्योंकि जो एल्केन है वो है सिंगल। भैया ये तो दुखी वाली बात है। एल्केन क्या है? एल्केन है सिंगल बंदे, यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में जब सिंगल बॉन्ड होता है तो बनता है एल्केन। हेलो गाइस, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो मैं mehul Sharma आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ही YouTube channel chemistry with mehul में। तो पिछली वीडियो में हम chemistry का एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे, जिसके अंदर हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, कुछ मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि बोर्ड्स में आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है, उन सारे क्वेश्चंस को हम कर रहे थे, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 10 तक सॉल्व कर दिया था पेपर। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 से 18 और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं 11 से 18 के बीच में। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर के आप वो वीडियो देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसके अंदर से, और हो सकता है कुछ क्वेश्चंस आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिले। ठीक है, तो बिल्कुल भी लीनिएंट मत लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है वो वाली, जाकर के ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 अपना। और क्वेश्चन नंबर 11 पहले हम पढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है question number 11। An aqueous solution of metal nitrate P, एक मेटल नाइट्रेट है हमारे पास P, react with sodium bromide. किससे रिएक्ट कर रहा है वो? सोडियम ब्रोमाइड से रिएक्ट कर रहा है to form yellow PPT of compound Q. देखिए क्या कह रहा है हमसे, हमसे कुछ ये कह रहा है कि हमारे पास एक मेटल का नाइट्रेट है, मेटल नाइट्रेट है जिसको हमने नाम दे दिया है P। ठीक है, उस P की रिएक्शन, ये जो मेटल नाइट्रेट P है, इस P की रिएक्शन मैंने करा दी किससे? NaBr से, सोडियम ब्रोमाइड से। ठीक है जी, तो मुझे मिलता है कंपाउंड Q। क्या मिल रहा है? कंपाउंड Q मिल रहा है, जिसके अंदर क्या बन रही है? येलो कलर की, येलो कलर की क्या बन रही है? पीपीटी बन रही है। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या कह रहा है, compound Q which is used in photography, यानी कि जो कंपाउंड Q बन रहा है ये किस चीज़ के लिए मदद करता है? ये मदद करता है फोटोग्राफी में। किस चीज़ में मदद करता है? फोटोग्राफी में मदद करता है। ठीक है, तो हमें एक हिंट यहाँ पे दे रखी है कि जो आपको कंपाउंड Q है वो यूज होता है फोटोग्राफी के अंदर। काफ़ी इंपॉर्टेंट हिंट है ये वाली।
आगे पढ़ते हैं। क्यू और एक्सपोजर टू सनलाइट, जब हमने क्यू की सनलाइट से रिएक्शन कराई, अंडरगोज डीकम्पोजिशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन होएगी? डीकम्पोजिशन रिएक्शन होएगी। To form metal present in along with a reddish brown gas. Identify P and Q, write balance chemical equation for the reaction. तो अब देखिए हमसे क्या कह रहा है, हमसे ये कह रहा है, मान लीजिए जो मेटल नाइट्रेट है पी, जिसको हमने नाम दिया, इसको मैं एम एन ओ थ्री नाम दे दूं, एम एन ओ थ्री नाम दे दूं, ठीक है। अब देखिए इसको मैंने नाम दे दिया मेटल पी को एम एन ओ थ्री, ठीक है जी, क्योंकि मेटल का एक नाइट्रेट था, उसकी मैंने रिएक्शन करा दी है किससे, एन ए बी आर से, उससे मिल रहा है मुझे कंपाउंड क्यू, कंपाउंड क्यू मिल रहा है, ठीक है जी। और जो कंपाउंड क्यू है ये यूज होता है हमारा किस चीज में, फोटोग्राफी के अंदर। अब फोटोग्राफी में आपको एक चीज रिएक्शन पता होगी, एक्टिविटी 1.8, एनसीईआरटी की एक्टिविटी 1.8 जो थी उसके अंदर आपकी एक रिएक्शन थी जिसके अंदर हमने AgBr की रिएक्शन किससे करा दी थी, सनलाइट से कराई थी। AgBr की रिएक्शन सनलाइट से कराई थी, तो हमें Ag अलग हो गया था और Br अलग हो गया था। और ये जो रिएक्शन है पर्टिकुलर, यही रिएक्शन यूज होती है आपकी फोटोग्राफी के अंदर। याद आया, ये आपकी एक्टिविटी 1.8 थी, तो इसके अंदर भी यही एक्टिविटी का यूज हो रहा है, इसी एक्टिविटी का कॉन्सेप्ट है ये वाला, क्योंकि आपको दे रखा है ये किस में यूज हो रही है, फोटोग्राफी में यूज हो रही है, और फोटोग्राफी में आपकी AgBr वाली रिएक्शन यूज होती है। तो अब देखिए जो आपके पास मेटल है, यानी कि हमें पता चल गया जो मेटल है हमारे पास वो हमारे पास है Ag का मेटल, यानी कि सिल्वर मेटल। तो हमारे पास जो मेटल नाइट्रेट है वो क्या हो गया, AgNO3 हो गया, यानी कि सिल्वर का नाइट्रेट हो गया। अब सिल्वर नाइट्रेट की रिएक्शन मैंने किससे कराई है, NaBr से। किससे करा दी, NaBr से मैंने रिएक्शन करा दी। तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा, मुझे यहाँ पे मिल जाएगा AgBr जो कि है कंपाउंड Q, इस यही हमारा कंपाउंड Q, ये है कंपाउंड P, ठीक है। हमें क्या मिल गया यहाँ पे, कंपाउंड Q मिल गया। और इस कंपाउंड Q की रिएक्शन, कंपाउंड Q के साथ मुझे यहाँ पे देखिए, यहाँ से Ag के साथ कौन जुड़ गया, Br जुड़ गया। क्या बचा यहाँ पे, नाइट्रेट ग्रुप बचा। यहाँ पे क्या बचा, सोडियम बचा। तो दोनों एक साथ आके जुड़ जाएंगे, क्या बन जाएगा, NaNO3 बन जाएगा, सोडियम नाइट्रेट बन जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, यानी कि अब आप यहाँ पे देखें रिएक्शन के अंदर हमें रिएक्शन में AgBr जो कि कंपाउंड Q है ये बनाता है येलो कलर की पीपीटी, ये येलो पीपीटी हमें मिलती है, ठीक है।
और हम यहाँ पे सोडियम नाइट्रेट यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। अब कह रहा है हमने कंपाउंड क्यू जो है, जो आपका कंपाउंड क्यू है यानी कि ए जी बी आर जो है, इसकी रिएक्शन आपने करा दी सनलाइट की प्रेजेंस में, तो आपको मेटल तो अलग मिल जाता है और एक गैस मिलती है। तो जो मेटल है आपका कौन सा है, ए जी का मेटल यानी कि सिल्वर का मेटल, और इसके साथ आपको मिलती है गैस, वो गैस कौन सी है, ब्रोमीन गैस यहाँ पे बाहर निकल जाती है। इसकी बैलेंस केमिकल रिएक्शन लिखें तो यहाँ पे दो ब्रोमीन, यहाँ पे एक ब्रोमीन, दो यहाँ पे लगा दिया, ठीक है जी, यहाँ पे दो सिल्वर और यहाँ पे भी दो लगा दिया, दो सिल्वर यहाँ पे पूरे हो गए, और आपकी ये रिएक्शन क्या हो चुकी है, बैलेंस। और ये है आपका आंसर नंबर 11, और आपसे यही पूछा गया था। देखिए जी, मेटल नाइट्रेट क्या हो गया, वो मेटल नाइट्रेट हो गया ए जी एन ओ थ्री। उसके बाद आपने इसको जो मिलता है क्या, कंपाउंड क्यू, कंपाउंड क्यू क्या है आपके पास, ए जी बी आर. इसकी रिएक्शन आपने किससे करा दी, सनलाइट से, तो आपको क्या मिल जाता है, A G plus B R two मिल जाता है। और यही आपका यूज होता है किसमें, फोटोग्राफी में। तो ये आपकी रिएक्शन थी किसकी, पर्टिकुलर रिएक्शन जो थी ये थी आपकी फोटोग्राफी में यूज होने वाली रिएक्शन, ठीक है। ये था आपका question number 11। I hope कि आपको समझ आया होगा, नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को, कर लिया। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 12 पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है हमसे। क्वेश्चन नंबर 12 हमसे ये कह रहा है an element having an element C, एक सेकेंड, एक एलिमेंट है सी, मतलब एलिमेंट को डिनोट क्या किया है सी से, ठीक है। एक एलिमेंट है C having very unique valency in which it does not complete its shell by gaining और losing their electron, name the element C. देखिए क्या कह रहा है हमसे, ये कह रहा है कि हमारे पास एक एलिमेंट था सी, उसकी जो वैलेंसी है बहुत यूनिक है, यानी उसकी वैलेंसी बहुत अलग है। इसमें क्या होता है इसकी वैलेंसी में कि यह तो जैसे आप जानते हैं कोई भी इलेक्ट्रॉन है, आपका कोई भी एटम है, या आपका कोई एटम है, इसके पास शेल्स होते हैं, ये कैश, ये के शेल हो गया, ये एल, ये हो गया एल शेल, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे आपके पास छह इलेक्ट्रॉन। तो ये कौन सा शेल है, ये आपका कौन सा एटम है, ये आपका ऑक्सीजन एटम है, ठीक है। तो इसके पास क्या है, आठ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। पर इसके के शेल में, आउटर शेल में, माफ करिए एल शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, छह इलेक्ट्रॉन। इसको अपना अगर ऑक्टेट पूरा करना होगा तो क्या करेगा, या तो इलेक्ट्रॉन देगा या इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, इसके बाद छह इलेक्ट्रॉन्स हैं आउटर शेल में, तो क्या छह इलेक्ट्रॉन देगा, नहीं, ये दो इलेक्ट्रॉन को ले लेगा, और जब ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा अपना आउटर शेल यहाँ पे पूरा कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमसे ये कह रहा है कि जो आपका कंपाउंड सी है ये जो है ना तो अपने इलेक्ट्रॉन को दे सकता है और ना ही इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो ये कंपाउंड सी का नाम क्या है, ये कंपाउंड सी का नाम बताना है हमें, और बताना है हमें कि how will this element complete their outer shell, ये अपना आउटर शेल किस प्रकार से कंप्लीट करेगा, यानी कि ना तो इलेक्ट्रॉन दे पाएगा ना ये इलेक्ट्रॉन ले पाएगा, तो अपना आउटर शेल कैसे पूरा करेगा ये बताइए। अच्छा, और कह रहा है हमसे how many types of bond does this element C form, कितने टाइप के बॉन्ड बनाता है ये एलिमेंट सी, हमें ये बताना है। ठीक है, तो एक एक करके हम इनके सारे पार्ट्स को पूरा करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो देखिए क्वेश्चन 12 की शुरुआत हम कर रहे हैं। यहाँ पे हमसे कहा था हमारे पास एक एलिमेंट है सी नाम का, ठीक है, इसकी जो वैलेंसी है बहुत यूनिक है, यानी कि ना तो ये अपने इलेक्ट्रॉन को दे पाएगा और ना ही ये अपने इलेक्ट्रॉन ले पाएगा, ना तो गेन करेगा और ना ही लॉस करेगा। अच्छा, तो ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो कि ना तो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा ना ही इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा? हमने एक ऐसा एलिमेंट पढ़ा है जिसका नाम था कार्बन। आप जानते हैं कार्बन की जो वैलेंसी है वो प्लस माइनस फोर होती है। प्लस माइनस फोर का मतलब ना तो चार इलेक्ट्रॉन देगा ना ही चार इलेक्ट्रॉन लेगा, यही होता था। तो जो एलिमेंट सी है, जो आपका एलिमेंट सी है, एलिमेंट सी जो है वो है C for carbon, C for carbon होता है, सी फॉर कुछ और नहीं, ठीक है। तो एलिमेंट सी क्या है आपके पास? कार्बन है, ठीक है। उसके बाद देखिए अब कह रहा है हमसे कि जो कार्बन है, जो एलिमेंट सी है, अपना आउटर शेल कैसे पूरा करेगा। जैसे हम जानते हैं कार्बन के पास होते हैं छह इलेक्ट्रॉन्स, तो के शेल हो गया और ये हो गया आपका एल शेल। के शेल में दो इलेक्ट्रॉन, एल शेल में चार इलेक्ट्रॉन। अभी अपना ऑक्टेट कैसे पूरा करेगा, क्योंकि ना तो आउटर शेल के चार इलेक्ट्रॉन दे देगा और ना ही किसी और से चार इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो अब ना ये आउटर शेल कैसे पूरा करेगा, तो इसका सेकंड पार्ट है ये अपना आउटर शेल पूरा करेगा by sharing their electron. This element C बोले तो carbon complete its outer shell, outer shell by sharing their electron to other element.
दूसरे एलिमेंट के साथ अपने इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, ये शेयर कर देगा, ठीक है। और क्या बनाएगा शेयर करने के बाद? एंड फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड। क्या बनाता है ये? कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, ठीक है। अब हमसे अगला क्वेश्चन यही कह रहा है कि कितने टाइप के बॉन्ड बनाएगा। अब जो कार्बन है वो कितने टाइप के बॉन्ड बनाता है? तीसरा पार्ट देखें, जो कार्बन है आपका, carbon form three type of bond, three type of bond. Carbon जो है तीन टाइप के बॉन्ड बनाता है। कौन कौन से तीन टाइप के बॉन्ड बनाता है? तो कार्बन बनाता है, कार्बन तीन टाइप के बॉन्ड बनाता है, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन नाम के। ये तो नाम है इनके भैया, हमने तो बॉन्ड पूछे थे आपसे, तो सुनो बॉन्ड के नाम भी सुनो। अब जो एल्केन होते हैं वो बेचारे दुनिया के सबसे उदास बंदे हैं। अब पूछोगे ऐसा क्यों? जो एल्केन है दुनिया के सबसे उदास बंदे क्यों हैं? क्योंकि जो एल्केन है वो है सिंगल। भैया ये तो दुखी वाली बात है। एल्केन क्या है? एल्केन है सिंगल बंदे, यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में जब सिंगल बॉन्ड होता है तो बनता है एल्केन, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच में जब सिंगल बॉन्ड होता है तो बनता है एल्केन। एल्कीन थोड़े से कहेंगे खुशमिजाज बनते हैं, क्यों? क्योंकि यह है डबल। क्या है ये? यह है डबल, यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में जब डबल बॉन्ड होगा तो बनता है एल्कीन। और जो एल्काइन है वो है प्रो लेवल। एल्कीन है प्रो लेवल। क्यों प्रो लेवल है? क्योंकि इनके बीच में चल रहा है ट्रायंगल, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड। देखिए एल्केन है सबसे उदास बंदे, यानी कि सिंगल बॉन्ड। एल्कीन थोड़े खुशमिजाज बंदे क्योंकि डबल बॉन्ड, और एल्काइन तो है प्रो लेवल, लेजेंड बोलते हैं इनको। क्यों? क्योंकि इनके बीच में चल रहा है ट्रायंगल, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। कोई दिक्कत यहां पे? तो एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? कार्बन बनाता है तीन टाइप के covalent bond, alkane, alkene, alkyne. Alkane उदास क्योंकि सिंगल हैं बेचारे, एल्कीन खुशमिजाज क्योंकि डबल हैं, इनको एक पार्टनर मिल चुका है, और एल्कीन तो प्रो लेवल हैं, लेजेंड हैं, क्योंकि इनके बीच में चल रहा है ट्रायंगल। ठीक है जी, समझ आती है बात? भैया ऐसे समझाओ तो बिल्कुल समझ आएगा, बिल्कुल ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपको कोई दिक्कत तो नहीं कर रहा है? नहीं कर रहा है तो जल्दी से नोट कर लीजिए, किसका इंतजार कर रहे हैं, जल्दी करिए नोट।
कर लिया। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी हमने यहाँ पे पूरा कर दिया है। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन के ऊपर। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। इस बार मुझे लगता है कि बोर्ड एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन देखने को पक्का मिल सकता है। तो भैया देखिए पहले क्वेश्चन कह क्या रहा है, क्वेश्चन पढ़ तो लीजिए भैया पहले। हाँ तो देखो क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है, how can we identify the given element is a metal और अ नॉन मेटल। यानी कि हम कैसे पता लगा पाएंगे कि कोई भी हमारे पास जो एलिमेंट है वो मेटल है या फिर नॉन मेटल है, by its number of electron, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। यानी कि हम किसी भी एलिमेंट के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देख करके ये कैसे बता पाएंगे कि जो सामने हमारे पास एलिमेंट है वो मेटल है या फिर नॉन मेटल है, कैसे? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। बात करते हैं इसकी वाले हम इसका आंसर की। तो देखिए एग्जाम्पल की बात करते हैं, इसको हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। हम एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। देखिए हमें पता है कि जो सोडियम है वो एक मेटल है, क्लोरीन जो कार्बन है वो एक नॉन मेटल है। या चलिए कार्बन भी छोड़िए, हम ये जानते हैं जो कि सोडियम है वो क्या है, एक मेटल है। सोडियम क्या है, एक मेटल है। और वहीं पे हम बात करें नाइट्रोजन की, जो नाइट्रोजन है वो एक नॉन मेटल है। नाइट्रोजन क्या है, एक नॉन मेटल है, ठीक है। नाइट्रोजन की आप या तो एक काम करिए क्लोरीन ले लीजिए, ठीक है। एग्जाम्पल तो बहुत सारे हैं नॉन मेटल्स के, पर ये तो हमें पता है भैया, हमें तो ये कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से कैसे पता लगाएंगे। तो देखिए बताते हैं आपको। सोडियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? सोडियम के पास होते हैं ग्यारह इलेक्ट्रॉन, ठीक है। क्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? क्लोरीन के पास होते हैं टोटल सत्रह इलेक्ट्रॉन। तो अब देखिए भैया, अगर हम सोडियम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो आएगा two comma eight comma one, और क्लोरीन की करेंगे तो two comma eight comma seven, यही बनेगी, ठीक है। अब देखिएगा, सुनिएगा बात यहां पे ध्यान से। सोडियम के आउटर शेल में एक इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के आउटर शेल में सात इलेक्ट्रॉन। सुनिए बात, जो दे देगा आसानी से, जो मांगते ही दे दे, क्या इलेक्ट्रॉन, जो मांगते ही इलेक्ट्रॉन दे दे वो होगा सोड-, वो होगा मेटल। मतलब सुनिए बात, देखिए आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है इसके? एक इलेक्ट्रॉन। क्या ये सात इलेक्ट्रॉन ले पाएगा? आंसर है नहीं। ये अपना एक इलेक्ट्रॉन देना पसंद करेगा, यानी कि ऐसे एलिमेंट जो कि देना पसंद करें, क्या इलेक्ट्रॉन, ऐसे एलिमेंट जो कि देना पसंद करें इलेक्ट्रॉन, वो होते हैं मेटल्स। जो देना पसंद करते हैं वो हैं मेटल। और ऐसे एलिमेंट जो कि लेना पसंद करते हैं इलेक्ट्रॉन्स, वो होते हैं नॉन मेटल्स। जो लेना पसंद करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, वो होते हैं नॉन मेटल। ठीक है जी, यानी कि ऐसे एलिमेंट जो कि इलेक्ट्रॉन दे दें वो मेटल, ऐसे ऐसे एलिमेंट जो कि इलेक्ट्रॉन ले लें वो नॉन मेटल। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पक्की बात। ठीक है, एक और चीज समझिए। अच्छा, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन दे दिया अपना, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन दे दिया, और देने वाला क्या होता है? बड़ा होता है। मान लीजिए आप किसी को दान दे रहे हैं, आपने किसी को दान दे दिया, तो आप खुद को क्या समझेंगे? काफी अच्छा समझेंगे ना। आपके दिमाग में वो ओ माय गॉड का एक गाना बजेगा, वो कौन सा था गाना, मैं तो नहीं हूं इंसानों में टाइप का जो गाना था एक, आपके दिमाग में वो वाला गाना बनने लगेगा। क्यों? क्योंकि आपने दान दिया है, और दान देने के बाद आपको, आप खुद को बहुत अच्छा महसूस करेगा, आप खुद, आपको खुद के अंदर ही बहुत अच्छा महसूस होगा। ठीक है, तो यानी कि जब मेटल्स इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो वो बड़े होंगे, बिल्कुल बड़े होंगे। तो इसने कितने इलेक्ट्रॉन दिए हैं सोडियम ने? एक इलेक्ट्रॉन दिया है, तो सोडियम के ऊपर आ जाएगा एक पॉजिटिव चार्ज, क्या बन जाएगा? Na positive बन जाएगा। ठीक है, और क्लोरीन ने दान लिया है, क्लोरीन को हमने दान दिया है कि भैया ले तू खुश हो जा। ठीक है, तो इसने कितने इलेक्ट्रॉन लिए हैं? इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया है, तो क्लोरीन के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। ठीक है, यानी कि जितने इलेक्ट्रॉन देंगे उतने पॉजिटिव चार्ज, जितने इलेक्ट्रॉन लेंगे उतने नेगेटिव चार्ज। अब देखिए एग्जाम्पल की बात समझते हैं। जैसे मैं बात करूं मैग्नीशियम की, अब जो मैग्नीशियम है वो आता है बारहवें नंबर पे, और बात करें हम ऑक्सीजन की, ये आता है आठवें नंबर पे, यानी कि इसके पास होंगे आठ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो होती है two comma eight comma two, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो होती है ये टू कॉमा सिक्स। अब देखिए मेटल्स कौन? जो कि देना पसंद करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, वो होते हैं मेटल्स। ठीक है, तो ये देखिए इसके पास है आउटर शेल में दो इलेक्ट्रॉन। क्या ये छह इलेक्ट्रॉन ले पाएंगे? नहीं, ये दो इलेक्ट्रॉन दे देंगे। इन्होंने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए। अच्छा, जो ऑक्सीजन है क्या छह इलेक्ट्रॉन दे पाएगा? नहीं, वो दो इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करेगा। नॉन मेटल्स कौन? जो कि लेना पसंद करें इलेक्ट्रॉन्स को, वो होंगे नॉन मेटल्स। तो इसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिए। अब देखिए मैग्नीशियम ने कितने इलेक्ट्रॉन दिए हैं? दो इलेक्ट्रॉन दिए हैं, तो मैग्नीशियम के ऊपर आ गया टू पॉजिटिव चार्ज। और ऑक्सीजन ने कितने इलेक्ट्रॉन लिए हैं? दो इलेक्ट्रॉन लिए हैं, तो इसके ऊपर आ गया दो नेगेटिव चार्ज। इस तरीके से हम बात करते हैं किसकी? मेटल्स और नॉन मेटल्स की। यानी कि जो अपने आउटर शेल से इलेक्ट्रॉन दे देगा वो होगा मेटल, जो आउटर शेल में एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा वो होगा नॉन मेटल। तो इस तरीके से हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की मदद से बता सकते हैं कि हमारे पास गिवन एलिमेंट मेटल है या फिर नॉन मेटल है। I hope कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया होगा अच्छे तरीके से। ठीक है, अगर अच्छी तरीके से समझ आया है तो नोट कर लीजिए एक बार इसको। कर लिया? ठीक है जी। हमारे पास ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन था, वो हमने कंप्लीट कर दिया है कि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से कैसे बताएंगे कि सामने वाला एलिमेंट मेटल है या फिर नॉन मेटल है। अच्छा, अब बात करते हैं अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्स वाई वाले क्वेश्चंस तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होते हैं और इस पेपर के अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्स और वाई वाले क्वेश्चंस आपको देखने को मिले हैं, अभी आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है। When HCl acid reacted with strong base it form a salt X. अच्छा, जो जो चीज़ हमें गिवन दे रहे हैं ना, वो वो चीज़ हम लिखते रहते हैं। तो हमसे क्या कह रहा है? हमसे ये कह रहा है कि HCl acid था हमारे पास, उसकी रिएक्शन मैंने किससे करा दी है? एक स्ट्रॉन्ग बेस से। अब बेस, स्ट्रॉन्ग बेस का नाम बहुत बढ़िया NaOH हो गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड। हमने जब HCl की रिएक्शन NaOH से कराई तो मुझे मिलता है सॉल्ट X। अच्छा, क्या मिल रहा है मुझे? एक सॉल्ट X मिल रहा है। यानी कि अब आप जानते हैं HCl जो कि एक एसिड है, NaOH जो कि एक बेस है, एसिड और बेस की रिएक्शन होती है तो कौन सी रिएक्शन बनती है वो? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। बहुत बढ़िया, कौन सी रिएक्शन बनती है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बनती है।
तो यानी कि जब हमने HCl की रिएक्शन NaOH से कराई तो मुझे मिलेगा सॉल्ट, और यहाँ पे क्या सॉल्ट मिलेगा मुझे? यहाँ पे मिलेगा मुझे NaCl मिलेगा। बहुत बढ़िया, शाबाश। यानी कि जब हमने HCl की रिएक्शन NaOH से कराई मुझे मिल रहा है NaCl, और क्या मिल जाएगा मुझे साथ के साथ? पानी मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए आगे पढ़ते हैं। आगे कह रहा है this salt is treated with H2O। अब ये सॉल्ट हमारे पास, जो हमारे पास सॉल्ट मिला है उसकी रिएक्शन मैंने किससे करा दी? H2O से, CO2 से और एमोनिया से। यानी कि समथिंग कुछ हमसे ये कह रहा है कि जो मुझे यहाँ पे मिला है NaCl, इसको मैंने रिएक्ट करा दिया किससे? H2O से, CO2 से और एमोनिया से। तो मुझे क्या मिल रहा है? मुझे यहाँ पे मिल रहा है कंपाउंड वाई। सॉरी एक सेकंड, जी हाँ, एमोनिया से कराई तो मुझे मिल रहा है कंपाउंड वाई। और ये जो कंपाउंड वाई है ये यूज होता है एंटा एसिड में। किसमें यूज होता है? एंटा एसिड में। अब एंटा एसिड आप जानते होंगे क्या होता है। एंटा एसिड ऐसे एलिमेंट्स हैं या फिर हम बात करें बेस होते हैं एंटा एसिड। एंटा एसिड क्या होते हैं? बेसिकली ये होते हैं बेस, जो कि हमारे पेट के अंदर जो पीएच लेवल होता है उसको बढ़ा देते हैं, यानी कि उसको न्यूट्रल करने में मदद करते हैं। जब पेट में एसिड लेवल बढ़ जाता है तो एंटासिड लेते हैं जो कि बेस का काम करता है। वहां पे क्या होती है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, और हमारे पेट के अंदर जो एसिड है उसको शांत कर देती है। ठीक है, एंटासिड में यूज होता है कंपाउंड वाई, और इससे हम वॉशिंग सोडा भी बना सकते हैं। क्या बनाते हैं? वॉशिंग सोडा भी बनाते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं। तो अब देखिए, अब आप ये जानते हैं कि बेस एज अ एंटासिड हम किसको यूज करते हैं? बहुत बढ़िया, बेकिंग सोडा को यूज करते हैं। और बेकिंग सोडा का फॉर्मूला NaHCO3, क्या बनता है ये? सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या बनता है ये? सोडियम बाइकार्बोनेट बनता है। शाबाश। उसके साथ साथ मुझे क्या मिलेगा यहाँ पे? NH4Cl मिलेगा, एमोनियम क्लोराइड, जो कि एज अ बाई प्रोडक्ट है। बाई प्रोडक्ट का मतलब, बाई प्रोडक्ट का मतलब है जो मेन प्रोडक्ट, जो मेन प्रोडक्ट है हमारे पास वो है सोडियम बाइकार्बोनेट, उसके साथ साथ जो मिला है वो है हमारे पास NH4Cl यानी कि एमोनियम क्लोराइड।
तो ये जो Y है ये हो गया हमारे पास क्या, सॉल्ट X, ये हमारे पास कंपाउंड Y। हमने सॉल्ट X का नाम बता दिया जो कि है NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड, Y का नाम बता दिया जो कि है सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि NaHCO3, जिसको हम प्यार से बोलते हैं बेकिंग सोडा। हमने रिएक्शन लिख दी है फॉर्मेशन ऑफ कंपाउंड Y की, जो कि आपके सामने यहाँ पे लिखी हुई है। ये रहा आपका कंपाउंड Y। और अब कह रहा है हमें कि reaction for formation of washing soda, यानी कि अब हमने बोला जो NaHCO3 है ये यूज होता है वॉशिंग सोडा बनाने के लिए। तो अब हमें यहाँ पे वॉशिंग सोडा की प्रिपरेशन लिखनी है। तो वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है? बहुत बढ़िया, वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला होता है, वॉशिंग सोडा फॉर्मूला छोड़िए, नाम बताइए क्या होता है, फॉर्मूला हम यहाँ पे बनाएंगे अब, ठीक है। नाम बता दीजिए पहले। नाम होता है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, यानी कि Na2CO3 dot ten H two O. अब पहले हमें यहाँ पे NaHCO3 से यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट में जाना पड़ेगा। सोडियम बाइकार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट की तरफ जाना पड़ेगा। और कैसे जाएंगे हम? हम जाएंगे जब हमने इसको कर दिया हीट। हमने यहाँ पे NaHCO3 को जब किया हीट, तो हीट करने के बाद यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगी और क्या बनेगा ये Na2CO3 plus H2 gas यहां से बाहर निकल जाएगी, और इसको बोलते हैं हम सोडियम कार्बोनेट। क्या बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। बहुत बढ़िया। अब जब हमने सोडियम कार्बोनेट के अंदर 10 मोल्स पानी के डाल दिए, 10 मॉलिक्यूल किसके डाल दिए? पानी के, तो मिल जाएगा Na2CO3 dot ten H two O, और इसको ही हम प्यार से क्या बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट, यानी कि वॉशिंग सोडा। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है तो जल्दी से नोट कर लीजिए इसको। कर लिया, बहुत बढ़िया। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 15 पे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। देखो क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है हमसे। हमसे कह रहा है एन एलिमेंट एक्स, एक एलिमेंट हमारे पास X, it is a metal. जो एक्स है वो क्या हमारे पास एक मेटल है।
But can easily melt in room temperature, पर बहुत आसानी से मेल्ट हो जाता है रूम टेम्परेचर पे, या हम ऐसा बोल सकते हैं ये रूम टेम्परेचर पे लिक्विड में ही रहता है। इट्स रिएक्टिविटी इज लो, इसकी जो रिएक्टिविटी है वो क्या है, कम है। But still found in their ore in the nature, यानी कि अपने नेचर, यानी कि नेचर के अंदर तब भी वो किसमें रहता है, अपनी ओर की फॉर्म में बाहर निकलता है। जैसा हम जानते हैं जो लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट होते हैं वो फ्री स्टेट में बाहर निकलते हैं, पर ये जो एलिमेंट है ये अपनी ओर की फॉर्म में बाहर निकलता है, ठीक है। और रूम टेम्परेचर पे कैसे रहता है, लिक्विड। अब रूम टेम्परेचर पे ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो कि लिक्विड रहता है, मरकरी। क्या है, मरकरी, ठीक है जी। यानी कि जो एलिमेंट, जो हमारे पास मेटल एक्स है वो क्या है, मरकरी है। अच्छा, मरकरी का हमने पहले बताना है मेटल एक्स का नाम, जो कि हमने बता दिया है क्या है, मरकरी बोले तो एच जी। इसके और का नाम बताना है, मरकरी के और का नाम क्या होता है, सिनेबार। बहुत बढ़िया, क्या होता है, सिनेबार होता है, ठीक है। उसके बाद क्या रहा है हमसे, explain the process by the, by the help of reaction through which we can extract this metal X from their ore. यानी कि केमिकल रिएक्शन की मदद से हमें बताना है हम कैसे मेटल एक्स को उसके ओर से बाहर निकाल सकते हैं। तो देखिए, पहली बात, जो मेटल एक्स है वो है मरकरी, और जो इसका ओर होता है वो होता है सिनेबार। क्या होता है, सिनेबार होता है। अब हमें इसके ओर से बाहर निकालना है। पहली बात, सिनेबार क्या होता है, मरकरी का ओर यानी कि एच जी एस, ठीक है। अब हमें बताना है एच जी एस से हम एच जी में कैसे जाएंगे। तो इसके पीछे प्रोसेस होता है जिसको बोलते हैं हम कैल्सिनेशन। शायद तक आपको याद होगा, कैल्सिनेशन प्रोसेस होता है। तो हमने क्या किया, एच जी एस की रिएक्शन मैंने किससे करा दी, हीट करा दी एच जी एस को in the presence of oxygen. H G S को मैंने हीट कराया in the presence of oxygen, तो यहां से मुझे एच जी ओ यानी कि मर्करिक ऑक्साइड बाहर मिल जाएगा, और यहां से सल्फर डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाएगी, एस ओ टू गैस यहां से बाहर निकल जाएगी, ठीक है। कोई दिक्कत, पक्की बात यहां तक नहीं। अच्छा, अभी भी क्या हमें प्योर मरकरी मिला है? नहीं, अभी भी हमें मरकरी किसकी फॉर्म में मिला है, ऑक्साइड की फॉर्म में। हमें मरकरी किस फॉर्म में चाहिए, प्योर एच जी की फॉर्म में। अब क्या करेंगे हम, अब हम दोबारा से इसको क्या कर देंगे, दोबारा से इसको हीट कर देंगे in the presence of oxygen. तो यहां से एच जी बाहर निकल जाएगा और ऑक्सीजन गैस बाहर निकल जाएगी, और ये रहा हमारा प्योर मरकरी, ये रहा हमारा प्योर मरकरी।
ठीक है जी, कोई दिक्कत? रिएक्शन को नोट करिएगा, काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये वाली। ठीक है, कर लिया नोट। थर्ड पार्ट पे चलें इसके। थर्ड पार्ट कह रहा है one use of this metal X. इस मेटल एक्स का हमें एक यूज लिखना है। अच्छा, मेटल एक्स जो मरकरी है वो किस चीज में यूज होता है? बहुत बढ़िया, थर्मामीटर में यूज होता है। किस में यूज होता है? थर्मामीटर में। ठीक है, अच्छा आगे बात करते हैं। हमने तीसरा पार्ट भी कर दिया, लास्ट और चौथा पार्ट देखे क्या कह रहा है। Why does sodium metal kept in kerosene oil. जो सोडियम मेटल है उसको हम केरोसिन ऑयल में क्यों रखते हैं? सोडियम मेटल को हम केरोसिन ऑयल के अंदर क्यों रखते हैं? तो देखिए, जो सोडियम मेटल है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में काफी विगरसली रिएक्ट करता है। विगरसली का मतलब बहुत खतरनाक तरीके से रिएक्ट करता है। ठीक है, इसलिए हम इसको किसमें डालते हैं? केरोसिन ऑयल के अंदर रखते हैं। क्यों? क्योंकि केरोसिन ऑयल के अंदर ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी तो इसके कारण यहाँ पे ये रिएक्ट नहीं करेगा, यानी कि क्या रहेगा? सेफ रहेगा। और सोडियम एक बार पानी के या फिर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ गया, मॉइस्चर के कांटेक्ट में आ गया तो वो धमाका कर देता है। ठीक है, इसीलिए हम मरक माफ करिए सोडियम को केरोसिन ऑयल के अंदर रखते हैं। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ आया होगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं हुई होगी। ठीक है, नोट कर लीजिए। देखिए, सोडियम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रह करके विगरसली रिएक्ट करता है, इसीलिए हम इसको केरोसिन ऑयल के अंदर रखते हैं, क्योंकि केरोसिन ऑयल में ऑक्सीजन नहीं मिल पाता। तो इसको नोट कर लीजिए आप, कर लिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो देखिए अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे। देखिए अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है write the example of each. हर एक का हमें एग्जाम्पल लिखना है, किसका? कंबशन रिएक्शन का और ऑक्सीडेशन रिएक्शन का। अच्छा, कंबशन और ऑक्सीडेशन ये आपकी जो रिएक्शन है ये है कार्बन कंपाउंड की रिएक्शंस। ठीक है, तो देखिए पहले हम बात करते हैं कंबशन रिएक्शन की, फिर बात करेंगे, पहले हम बात करेंगे कंबशन रिएक्शन की, फिर बात करेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन की। ठीक है, तो देखिए जी हाँ, तो देखिए पहले बात करते हैं कंबशन की। तो हम पहले बात करें कंबशन रिएक्शन में क्या होता है। कंबशन रिएक्शन में क्या होता है? कंबशन रिएक्शन की बात करें तो इसके अंदर सिंपल भाषा में बात करी जाए, जब हम किसी भी कार्बन कंपाउंड को, जब किसी भी कार्बन कंपाउंड को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं, किसी भी कार्बन कंपाउंड को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं तो वो हमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस और पानी बाहर देता है। किसी भी कार्बन कंपाउंड को जब हम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं तो हमें वो CO2 और H2O बाहर देता है। ठीक है, देखिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका एक एग्जाम्पल, जैसे मैं ले लूँ सी एच फोर, क्या है ये? मीथेन। मीथेन की रिएक्शन मैंने किससे करा दी? ऑक्सीजन से, और इसको कर दिया हीट, तो क्या हो जाएगा, यहां से मुझे सी ओ टू और एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप आगे बैलेंस करना चाहे तो बैलेंस कर सकते हैं। यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है? चार हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, यहाँ पे आपने लगा दिया दो, तो यहाँ पे कितना हाइड्रोजन हो गया टोटल? चार हाइड्रोजन। ऑक्सीजन कितने हो गए? चार हो गए, यहाँ पे आपने लगा दिया दो, तो आप देखिए यहाँ पे चार हाइड्रो, चार ऑक्सीजन, दो और दो, चार ऑक्सीजन, चार हाइड्रोजन और चार हाइड्रोजन, आपकी रिएक्शन यहाँ पे बैलेंस्ड है। ठीक है, कोई दिक्कत? अच्छा, यहाँ पे आप बड़े से बड़ा कार्बन कंपाउंड लीजिए या छोटे से छोटा कार्बन कंपाउंड लीजिए। छोटे से छोटे का कार्बन कंपाउंड का एग्जांपल दिखा दिया। बड़े से बड़ा क्या होता है, जैसे हम बात करें ग्लूकोज की, C six H twelve O six, इसकी रिएक्शन में किससे करा दी? ऑक्सीजन से, हीट कर दिया, तो मुझे क्या मिलेगा? C O two plus H two O. इसको बैलेंस करें तो छः ऑक्सीजन, छः कार्बन, छः hydrogen. C six H twelve O six plus six O two gives six C O two plus six H two O. ये भी आपकी क्या है, एक कंबशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो आप चाहे बड़े से बड़ा कार्बन कंपाउंड लीजिए या माफ कीजिए छोटे से छोटा कार्बन कंपाउंड लीजिए या बड़े से बड़ा कार्बन कंपाउंड लीजिए, आपको हमेशा सी ओ टू और एच टू ओ ही बाहर मिलेगा। ये हमें कहती है कंबशन रिएक्शन। ठीक है, नोट करिए इसको, किया, ओके। अब बात करते हैं हम ऑक्सीडेशन रिएक्शन के बारे में। ऑक्सीडेशन रिएक्शन के बारे में बात करें अगर अब हम, तो जो ऑक्सीडेशन रिएक्शन है ये होती है आपकी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में होती है?
ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में होती है। अच्छा, अब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है? इसमें जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है वो दो होते हैं, या तो आप के एम एन ओ फोर ले लीजिए या तो आप K two C R two O seven ले लीजिए। के एम एन ओ फोर यानी कि सोडियम, माफ करिए पोटेशियम परमैंगनेट या फिर पोटेशियम डाइक्रोमेट। इन दोनों में से आप कोई सा भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो अल्कोहल है, जो अल्कोहल है वो ऑक्सीडाइज हो जाती है किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। एग्जाम्पल देखिए, C two H five O H है, क्या है आपका ये, इथेनॉल है। क्या है, इथेनॉल। अब आपने इथेनॉल को के एम एन ओ फोर या फिर K two C R two O seven से रिएक्ट करा दिया तो क्या मिल जाएगा, C H three C O O H मिल जाएगा, यानी कि विनेगर मिल जाएगा, एसिटिक एसिड मिल जाएगा, यानी कि कार्बोक्साइड, माफ करिए इथेनॉइक एसिड मिल जाएगा। ठीक है, बहुत सारे नाम है इसके, इथेनॉइक एसिड है, विनेगर है, एसिटिक एसिड है, ठीक है, बहुत सारे नाम है इसके। ठीक, तो क्या हो रहा है, अल्कोहल इथेनॉल की रिएक्शन आपने किससे कराई, के एम एन ओ फोर या K two C R two O seven से, तो क्या मिल जाएगा आपको, इथेनॉइक एसिड मिल जाएगा। और ये है आपकी ऑक्सीडेशन रिएक्शन। I hope कि आपको समझ आया होगा। ठीक है, अब बात करते हैं अपना, अब देखिए हमसे कह रहा है why are carbon compound have low melting point. जो कार्बन कंपाउंड्स होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट कम क्यों होता है, ऐसा क्या रीजन है कि कार्बन कंपाउंड का मेल्टिंग पॉइंट होता है कम। तो देखिए कार्बन कंपाउंड्स की बात करें, सीसी, सीसी की बात करें अगर हम, तो जो कार्बन कंपाउंड्स हैं वो अपना इलेक्ट्रॉन कैसे पूरा करते हैं, अपना ऑक्टेट कैसे पूरा करते हैं, ऑक्टेट पूरा करते हैं by sharing, by sharing their electron, अपने इलेक्ट्रॉन को शेयर करके। अच्छा, यानी कि हम सीधा सीधा बोलें तो इन्होंने अपना खुद का एक बॉन्ड नहीं बनाया है, ये दूसरे के ऊपर निर्भर हैं, ये दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हैं। तो कभी भी अगर आप दूसरों के ऊपर डिपेंड रहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपका जो बॉन्ड है वो इजीली टूट जाएगा। यही चीज कार्बन कंपाउंड के अंदर होती है। जो कार्बन्स हैं वो दूसरे एलिमेंट के ऊपर डिपेंड रहते हैं कि भैया कोई आएगा मुझे इलेक्ट्रॉन देगा तो मेरा ऑक्टेट पूरा होगा। पर इसके कारण जो इनके बीच में बॉन्ड होता है वो क्या होता है, बहुत वीक होता है। इनके बीच का जो बॉन्ड होता है वो बहुत वीक होता है और इस वीक बॉन्ड के कारण इनका जो मेल्टिंग पॉइंट है या बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या होता है, बहुत लो होता है, क्योंकि इनके बीच का जो बॉन्ड है वो क्या होता है, weak. Carbon compound have weak force of attraction, weak force of attraction होती है, जिसके कारण इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, वो भी वीक होता है। I hope कि समझ आया होगा आपको ये वाला क्वेश्चन। ठीक है, चलते हैं इसके थर्ड पार्ट के ऊपर, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और एक और आपका एक्स और वाई वाला क्वेश्चन है वाला। हमसे कह रहा है अ कंपाउंड ए, हमारे पास एक कंपाउंड है ए जिसके पास दो कार्बन है, चार हाइड्रोजन है और दो ऑक्सीजन है। ठीक है, यानी कि हम पहले यहाँ पे लिख लेते हैं कंपाउंड ए क्या है हमारे पास, C two H four O two reacted with sodium, किससे रिएक्ट किया, सोडियम से रिएक्ट किया टू फॉर्म कंपाउंड बी, और कंपाउंड बी बनाता है वो, and evolve a gas burn with pop sound, एक गैस प्रोड्यूस करता है जो कि पॉप साउंड से फूटती है, यानी कि कौन सी गैस हो गई वो, हाइड्रोजन गैस। ठीक है, इस तरीके आपको क्वेश्चन करने हैं, इस तरीके से आपको क्वेश्चन करने हैं। जो जो चीज़ आपको गिवन दे दी गई है, जैसे कंपाउंड ए दे दिया तो आपने वो लिख लिया। उसके बाद कह रहा है कि एक गैस प्रोड्यूस होती है जो पॉप साउंड से फूटती है, आपको पता होना चाहिए कौन सी गैस है वो, एच टू गैस है, तो यहाँ पे लिख लीजिए एच टू गैस यहाँ पे बाहर निकलती है। Compound A on treatment with alcohol C, अब हमने एक अल्कोहल ली सी, उससे हमने इस कंपाउंड ए की रिएक्शन करा दी, तो हमें मिलता है in the presence of acid, acid के प्रेजेंस में हमने क्या करा दिया, रिएक्शन करा दी किसकी, कंपाउंड ए की अल्कोहल सी से, तो आपको स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड डी मिलता है। स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड डी यानी कि एक ऐसा कंपाउंड जिसके पास बहुत मीठी खुशबू होती है, बहुत बढ़िया, एस्टर। क्या मिलता है आपको, ester, C four H eight O two. जो कंपाउंड डी है वो है C four H eight O two. उसके बाद आपने इस एलिमेंट डी की रिएक्शन, कंपाउंड डी की रिएक्शन एन ए ओ एच से करा दी, तो आपको बी और सी वापस मिल जाता है, बी और सी वापस मिल जाता है। तो ए बी सी डी का नाम बताइए। तो देखिए बहुत इजी रिएक्शन है वाली, बहुत इजी है। हमने कंपाउंड ए लिया, ठीक है, उसकी रिएक्शन मैंने किससे करा दी है, एन ए से, तो मुझे मिलता है कंपाउंड बी और मुझे एच टू गैस बाहर मिलती है। उसके बाद मैंने इसकी रिएक्शन करा दी अल्कोहल से, तो मुझे मिलता है कंपाउंड डी। तो देखिए बात करें अगर हम यहाँ पे मेरे पास था कंपाउंड ए जिसके पास दो कार्बन, चार हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन थे। ठीक है, अब देखिए, यानी कार्बन कंपाउंड है, ऐसा कार्बन कंपाउंड जिसके पास दो ऑक्सीजन हो। मैं बात करूँ यहाँ पे इथेनॉइक एसिड की, मैंने इथेनॉइक एसिड लिया, C H three C O O H, तीन हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, दो कार्बन, दो ऑक्सीजन, इथेनॉइक एसिड लिया। इसकी रिएक्शन मैंने किससे करा दी? एन ए से। ठीक है, यही कह रहा था हमसे कि हमने कंपाउंड ए लिया जिसकी रिएक्शन मैंने एन ए से करा दी तो मुझे कंपाउंड बी मिलता है। कंपाउंड बी क्या हो गया यहाँ पे? कंपाउंड बी हो गया C H three C O O N A, C H three C O O N A, जो कि आपका कंपाउंड बी, ये है कंपाउंड ए। ठीक है, कंपाउंड बी मिलता है और हाइड्रोजन गैस यहाँ से बाहर निकल जाती है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद देखिए, उसके बाद कह रहा है हमसे कंपाउंड ए की रिएक्शन में किससे करा दी? अल्कोहल सी से, तो मुझे मिलता है स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड डी। इस कंपाउंड ए की रिएक्शन मैंने अल्कोहल सी यानी कि इथेनॉइक, माफ करिए इथेनॉल से करा दी, C two H five O H से करा दी, तो मुझे मिलता है स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड डी, यानी कि सी एच थ्री, जिसमें देखिए काम करिए क्या कह रहा है, चार क्या है, चार कार्बन है, यानी कि इसको ऐसे लिख सकते हैं C two H five O C two H five, नहीं देखिए क्या बन गया, C H three C double bond O O C two H five, ये बन गया आपका एस्टर। क्या बन गया ये? एस्टर बन गया। ठीक है, इस ए की रिएक्शन आपने सी से करा दी तो मिलता है आपको कंपाउंड डी जो कि है एस्टर। ठीक है, इसको बोलते हैं एस्टरीफिकेशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन? एस्टरीफिकेशन रिएक्शन। नोट करते रहिएगा, काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है एस्टरीफिकेशन। एस्टरीफिकेशन रिएक्शन है ये। आपने कंपाउंड ए यानी कि इथेनॉइक एसिड की रिएक्शन अल्कोहल सी यानी कि इथेनॉल से कराई तो आपको कंपाउंड डी यानी कि एस्टर मिलता है। इसके पास जो स्मेल है कैसी होती है? बहुत स्वीट स्मेल होती है। उसके बाद आपने इस एलिमेंट डी की रिएक्शन किससे करा दी? NaOH से करा दी। NaOH से करा दी तो क्या मिलता है आपको? बी और सी वापस मिल जाता है, बी सी आपको वापस मिल जाता है। तो बी क्या था आपके पास? C H three C O O N A, और सी क्या था? C two H five O H plus C H three C O O N A, और इसको बोलते हैं सैपोनिफिकेशन रिएक्शन।
नोट करिएगा। समझ आया क्या कह रहा है क्वेश्चन? ए यानी कि इथेनॉइक एसिड, बी यानी कि यह है आपका सोडियम एसीटेट, सी यानी कि अल्कोहल यानी कि इथेनॉल, और डी यानी कि एस्टर। ठीक है, ये आपकी रिएक्शन है। I hope कि आपको समझ आया होगा। नोट करिए इस क्वेश्चन को, कर लिया, ठीक है। अब अपना सेकंड लास्ट क्वेश्चन है वाला, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है वाला, हमसे कह रहा है ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन में हमें तीन बीकर दे रखे हैं, जिसमें एक में एच सी एल का एक्वा सॉल्यूशन, एक में ग्लूकोज का एक्वा सॉल्यूशन और एक में अल्कोहल का एक्वा सॉल्यूशन। हमसे कह रहे हैं इनमें से कौन सा एक्वा सॉल्यूशन क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी यानी कि इस बल्ब को ग्लो कर देगा। तो आप जानते हैं पानी के अंदर जो डिस्टिल वाटर होता है उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं करती है। इलेक्ट्रिसिटी कब फ्लो करेगी? जब पानी के अंदर क्या होंगे, आयंस होंगे। और आयंस कौन देगा, यानी कि एच सी एल आयन दे देगा। यानी कि कौन से बीकर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, ए बीकर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। क्यों? Due to breakdown breakdown into ions. Ions में जब ब्रेकडाउन हो जाएगा तभी इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो पाएगी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अगला पार्ट क्या कह रहा है, why it is advisable to pour acid in water not water in acid. सीधा सीधा कह रहा है कि हमें ये क्यों कहता, हमें ये, ये क्यों कहा जाता है कि एसिड को पानी में डालो, एसिड को पानी में डालो, उल्टा क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि अगर हमने पानी को एसिड में डाल दिया तो बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, वो बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। उससे आपका जो बीकर है, जो जिस बीकर में डाल रहे हैं वो भी टूट सकता है और आपको भी क्या हो सकता है, चोट लग सकती है, आपको भी इंजरी हो सकती है। इसीलिए हमसे कहा जाता है हमेशा एसिड को पानी में डालिए, एसिड को आराम आराम से, वो भी आराम आराम से, स्लोली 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 हिला हिला के, बीकर को हिला हिला के क्या डालिए, एसिड में पानी डालिए, माफ करिए पानी में एसिड डालिए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब हमसे कह रहा है प्रिपरेशन लिखनी है हमें बेकिंग सोडा की, वॉशिंग सोडा की और ब्लीचिंग पाउडर की। तो देखिए बेकिंग सोडा, वॉशिंग सोडा और ब्लीचिंग पाउडर की हमें यहाँ पे क्या लिखनी है, प्रिपरेशन लिखनी है। तो चलिए लिखते हैं प्रिपरेशन भी इसकी। पहले हम बात करते हैं बेकिंग सोडा की।
बेकिंग सोडा क्या होता है? NaHCO3 यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट कैसे बनता है? NaCl में पानी, एमोनिया और CO2 gas मिला दीजिए, क्या बन जाएगा? वॉशिंग, माफ करिए, बेकिंग सोडा और, और क्या बनेगा ये? Ammonium chloride. ये आपका बेकिंग सोडा। ठीक है, अब बात करते हैं वॉशिंग सोडा की। आपने जब बेकिंग सोडा को हीट कर दिया तो क्या बनता है? सोडियम कार्बोनेट और H2 gas बाहर निकल जाती है। सोडियम कार्बोनेट बनेगा और हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगी। ठीक है, इस सोडियम कार्बोनेट के अंदर जब आपने 10 मोल पानी के मिला दिए तो क्या मिलेगा आपको यहाँ पे? N A two C O three dot ten H two O, जिसको हम बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट, प्यार से बोलते हैं वॉशिंग सोडा। ठीक है, और लास्टली हम बात करें ब्लीचिंग पाउडर की। ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? Calcium oxychloride. Calcium oxychloride कैसे बनता है? जब आपने CaOH के होल ट्वाइस में क्लोरीन गैस मिला दी तो क्या बनता है? CaOCl2 बनता है और यहां से H2O बाहर हो जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत, किसी चीज की परेशानी नहीं। तो ये तीन आपकी प्रिपरेशन, इनको नोट करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सॉल्ट्स तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसकी प्रिपरेशन कई बार पूछी जाती है। कर लिया नोट? ठीक है, तो अब हम फाइनली अपने इस सैंपल पेपर के लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं और one of the most important question है ये अभी तक का, one of the most important question है ये। तो सुनिए क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। हमसे कह रहा है एन ऑर्गेनिक कंपाउंड एक्स, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है यानी कि कार्बन प्रोड्यूस होगा इसके अंदर, कार्बन मौजूद होगा इसके अंदर। An organic compound X heating with concentrated H two S O four form a compound Y. हमारे पास एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है एक्स, इसको मैंने H two S O four से हीट कर दिया, उससे मिलता है मुझे compound Y, which on addition of molecule hydrogen, यानी कि एक मॉलिक्यूल मैंने हाइड्रोजन का मिला दिया, मतलब हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल मिला दिया in the presence of nickel, nickel की प्रेजेंस में मैंने हाइड्रोजन का एक मॉलिक्यूल मिला दिया, उससे मिलता है मुझे कंपाउंड जेड। बहुत बढ़िया। अब देखिए सिंपल चीज, हमसे कह रहा था हमारे पास एक एलिमेंट था एक्स, उसको मैंने H two S O four से क्या कर दिया? रिएक्ट, जिससे मिलता है मुझे कंपाउंड वाई। अब ये जो कंपाउंड वाई है इसको मैंने निकल के प्रेजेंस में रिएक्ट कराया, उससे मिलता है मुझे कंपाउंड जेड। अच्छा, निकल के प्रेजेंस में कौन सी रिएक्शन होती है? शाबाश, एडिशन रिएक्शन। अब ये एडिशन रिएक्शन क्या काम करती है? एडिशन रिएक्शन काम करती है इस इथीन को इथेन में बदलने का, अनसैचुरेट से सैचुरेट हाइड्रोकार्बन में जाने का, यानी कि जो वाई होगा वो ऑब्वियस सी बात है कोई अनसैचुरेट होगा हाइड्रोकार्बन, और जो जेड है वो एक सैचुरेट हाइड्रोकार्बन होगा। उसके बाद जब हमने इस जेड को, इस जेड को कंबशन रिएक्शन में डाला, उससे मुझे मॉलिक्यूल मिलता है कार्बन डाइऑक्साइड के और पानी के। तो बताइए एक्स वाई जेड क्या है और इनकी केमिकल रिएक्शन लिखिए। तो देखिए इजी है, इजी है, बहुत इजी है। हमसे कह रहा है कि हमारे पास एक एलिमेंट एक्स था, उसको मैंने H two S O four से रिएक्ट करा दिया, उससे मिलता है मुझे कंपाउंड वाई। काफी ज्यादा अंडररेटेड रिएक्शन है ये वाली, बहुत ज्यादा अंडररेटेड रिएक्शन है, बच्चे ज्यादातर इस पर ध्यान नहीं देते हैं। और हमेशा मैं अपने ऑफलाइन के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे भी यही कहता हूं कि ये जो रिएक्शन है ना, यही रिएक्शन मार्क्स लेकर के जाएंगे तुम्हारे, क्योंकि उनको मैंने तीन चार बार एक क्वेश्चन दिया है और वो हमेशा इसी पर्टिकुलर रिएक्शन को भूल जाते हैं। बाकी उनको हर एक चीज याद रहेगी पर ये पर्टिकुलर रिएक्शन भूल जाएंगे। क्यों भूलते हैं? क्योंकि काफी अंडररेटेड रिएक्शन रहती है, एनसीईआरटी में भी छुप करके लिखी हुई है ये वाली रिएक्शन, बच्चे ध्यान भी नहीं देते हैं उस चीज़ पे। असल में क्या है, हमने इथेनॉल लिया, इथेनॉल को मैंने H two S O four से रिएक्ट कराया तो मुझे वाई जो मिलता है ना वो मिलता है इथीन। क्या मिलता है? इथीन मिलता है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वाली, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाली रिएक्शन, क्योंकि बोर्ड्स वालों को भी पता है कि भैया इस रिएक्शन में बच्चे इतना ध्यान तो देते नहीं है, एक काम करो ये वाली रिएक्शन का क्वेश्चन बना दो, और बच्चे सारे क्वेश्चन को छोड़ के आ जाते हैं। क्या मिलता है हमें? इथीन मिल गया। अब इस इथीन के हो गया हमारे पास एक्स, ये हो गया हमारे पास वाई। अब इस इथीन को मैंने निकल के प्रेजेंस में रिएक्ट कराया और हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल ऐड कर दिए, तो क्या होगा देखिए एक बॉन्ड यहाँ पे टूटेगा तो एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे आके जुड़ जाएगा। क्या बन गया? C S three, C S three बन गया, इथीन से इथेन बन गया, ठीक है। उसके बाद मैंने इथेन का एक मॉलिक्यूल उठाया। अच्छा, क्या इसकी वैलेंसी पूरी है? नहीं, इसकी पहले वैलेंसी पूरी करनी पड़ेगी। हाइड्रोजन के चार मॉलिक्यूल ले लिए, उसको मैंने ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करा दिया तो मुझे सी ओ टू और एच टू ओ मिल जाता है। और यही आपकी क्या कह रही थी क्वेश्चन, आपको यही कह रहा था। तो ये आपका एक्स ये हो गया जो कि है इथेनॉल, वाई हो गया आपका इथीन, जेड हो गया इथेन, और उसके बाद आपको सी ओ टू और एच टू ओ मिल गए।
ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन पेपर। I hope कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर अच्छे तरीके से समझ आया होगा। इतने मुश्किल, देखिए इसमें मुश्किल क्वेश्चंस भी थे, इसमें इजी क्वेश्चंस भी थे, इसमें मॉडरेट क्वेश्चन भी थे, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी थे, इसमें मेरे बनाए हुए क्वेश्चन भी बहुत सारे थे और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बहुत सारे थे जो कि इस बार बोर्ड एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकते हैं। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन पेपर अच्छी तरीके से समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और अगर आपको लगता है पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है आपके लिए तो इसको अपने दोस्तों को भी शेयर करिए जिससे वो भी अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकें। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।